दोस्तों, Suraj Computers में आपका स्वागत है। आज हमारे पास में आया है एच पी अट्ठावन बीस printer, जो कि ऑल इन वन printer है और इसमें प्रिंट, स्कैन और कॉपी की फैसिलिटी अवेलेबल है। ये printer बहुत ही अच्छा printer है और इस printer में जो प्रिंट की क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी आती है और इसकी कॉस्ट बहुत ही कम पड़ती है प्रिंट की। आज जो ये printer आया है, इस printer में इस printer में ई थ्री की error आ रही है। इस problem से printer में रेड लाइट ब्लिंक करती रहती है और प्रिंट भी नहीं निकलते हैं। प्रिंट लाइट और जो हेडलाइट होती है दोनों रेगुलरली ब्लिंक हो रही है। ये error अधिकतर पेपर फंसने की वजह से या पेपर जाम होने की वजह से या इसमें एक encoder strip होती है उसके ख़राब होने की वजह से आती है। अब हम अपने printer को खोलेंगे और इसके सारे स्क्रू एक एक करके ओपन करेंगे। इसमें जो दो स्क्रू होते हैं वो सामने की तरफ होते हैं, आप देख सकते हैं, और दो स्क्रू जो होते हैं वो फ्लैप के नीचे होते हैं। आपके पास में भी एचपी का कोई printer है और उसमें किसी भी तरह की कोई भी problem आ रही है तो आप हमें कमेंट करिए, हम आपकी क्वेरी का जवाब देंगे। अगर आपके पास में अट्ठावन बीस printer और उसमें भी किसी भी तरह की problem आ रही है तो भी आप हमें कमेंट करिए और हमें बताइए कि आपकी क्या problem है, हम उसका सॉल्यूशन आपको अवश्य बताएंगे। स्क्रू खोलने के बाद इसे पीछे से पुश करके ऊपर का कवर हटा लेंगे। इसके बाद इसमें दो केबल कनेक्ट होती हैं, एक केबल स्कैनर की होती है और दूसरी केबल पैनल की होती है, जिसको धीरे से हटा लेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये encoder strip होती है। encoder strip ज़्यादा यूज होने से ख़राब हो जाती है और इसमें आप जो देख रहे हैं कि काले काले धब्बे हो गए हैं और ये जो नई स्ट्रिप हम लगाएंगे इसमें बिल्कुल भी काले धब्बे नहीं होंगे, ये बिल्कुल क्लीन होती है। हमारे printer में जो encoder strip थी वो ख़राब थी, जिसकी वजह से ये problem आ रही थी। अब हमारे टेक्नीशियन आपको बताएंगे कि इस स्ट्रिप को कैसे चेंज करते हैं। स्ट्रिप को चेंज करने के बाद हम एक टेस्ट printer लेके देखेंगे कि ये स्ट्रिप चेंज होने के बाद, encoder strip चेंज होने के बाद में हमारी problem सोल्व हुई है या नहीं हुई है। आपको encoder strip चेंज करने में कोई भी problem आ रही है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, हम इसके लिए एक अलग से वीडियो बना देंगे जिसमें हमारे टेक्नीशियन स्ट्रिप को चेंज करके आपको दिखाएंगे। इस स्ट्रिप को कैसे चेंज करते हैं, इसको चेंज करने में कितना खर्चा आता है, ये सारी हम एक सेपरेट वीडियो में बना देंगे। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि इस स्ट्रिप को आप चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। हम इस printer को दोबारा से बंद कर देंगे। स्ट्रिप जो चेंज करनी थी वो चेंज हो चुकी है। इसको बंद करने के बाद में हम एक टेस्ट प्रिंट की कमांड देकर देखेंगे और अब आप देख सकते हो कि ई थ्री की जो error पहले आ रही थी वो अब डिस्प्ले नहीं हो रही है। और ये जो आप स्ट्रिप देख रहे हो ये स्ट्रिप वही है जो हमने चेंज की है, ये पुराने वाली स्ट्रिप है और नए वाली हमने इसको चेंज कर दिया है। अब हम इसमें प्रिंट की कमांड देते हैं और आप देख रहे हैं कि टेस्ट प्रिंट निकल रहा है और हमारा printer बिल्कुल रेडी हो गया है। प्रिंट की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी आ रही है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके printer में कुछ भी problem है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताओ, जिससे कि हम आपकी problem का सॉल्यूशन आपको बता सकें। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।